गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं एक्सरसाइज आपकी 7.6 करवा रही हूँ, इसका पीडीएफ और मैं आपको वीडियो अपलोड कर रही हूँ क्योंकि मैं आपकी जो जूम क्लासेस ले रही थी वो उसमें कुछ हो प्रॉब्लम है तो ऑटोमेटिक वो अपने आप क्लास कर रहा है, इसलिए तो मैं क्लास नहीं ले पा रही हूँ। उसके लिए we we all sorry and मैं आपको डिफाइन करना चाहती हूँ जो एक्सरसाइज आपकी 7.6 थी वो मैं इसमें आपको पीडीएफ जो बनाया है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले उसमें बोला गया find the product and express the answer in the simplest form. हमें उसकी सिंपलेस्ट फॉर्म बनानी है। तो हमारा नंबर ये था six by eight into one by nine. हमने क्या किया इसमें क्रॉस से मल्टीप्लिकेशन में सिक्स वन जा six eight into nine, six one जा सिक्स एट इंटू नाइन तो कितना हो गया सेवेंटी टू, सिक्स एक बार वन में जाएगा और सिक्स सिक्स जा सॉरी यहाँ पे सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो यहाँ वन बाई ट्वेल्व आंसर आएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके से ये वाला क्वेश्चन है, इसे भी हमने इस प्रोडक्ट को लिखा, फिर रिक्वायर्ड प्रोडक्ट इलेवन अपॉन में twenty one multiply by forty two upon में ट्वेंटी वन। अब देखिए मैंने क्या किया, इसको यहीं से डायरेक्ट क्रॉस कर दिया, ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू, तो टू से हमने इसको क्रॉस, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन जा इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन बार तो हमारा आंसर आएगा वन ट्वेंटी वन, इसलिए हमारा आंसर आया one by two. Next question बोला गया multiply the following pairs of fraction, pair में फ्रैक्शन निकालने हैं इसके, तो बहुत इजी क्वेश्चन है। ये देखिए आपका मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है, पहले इसको चेंज करेंगे इम्प्रॉपर में। हमने सबसे पहले इसको चेंज किया इम्प्रॉपर में चेंज करने के लिए हमारा आया फिफ्टीन इज अपॉन में two multiply by seven by three. Next है फिफ्टीन अपॉन में two multiply by seven by three, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे हमारा है वन जीरो फाइव अपॉन में सिक्स। अब क्या करेंगे, converting the fraction into the simplest form. अब हम इसकी सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म बनाएंगे, तो सबसे पहले हमने इसको क्या किया, डिवाइड किया वन जीरो फाइव अपॉन में सिक्स को हमने डिवाइड किया थ्री से, थ्री से डिवाइड किया बोथ साइड, न्यूमरेटर भी और डिनोमिनेटर दोनों को हमने डिवाइड करने में हमारा आंसर आया थर्टी फाइव अपॉन में टू। अब इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म निकालें मिक्स फ्रैक्शन में ही चेंज करके, और इसको मतलब अभी और इसके क्रॉस कर रहे हैं तो चेंज किया हमने improper fraction into mix fraction में, इसको टू से हमने डिवाइड किया तो हमारा है सेवनटीन वन बाई टू, ये हमारा आंसर है। ऐसे ही मैंने इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी किया है, देख लीजिए। इसी तरीके से इसमें एक हमारा क्या था, अ, आपका प्रॉपर में था, दूसरा हमारा मिक्स में था। पहले मैंने मिक्स को चेंज किया तो हमारा फिफ्टी फाइव अपॉन में नाइन हो गया, multiply by one by eight, fifty five into one upon में नाइन इंटू एट, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने में हमारा आंसर है फिफ्टी फाइव अपॉन में सेवेंटी टू, दैट इज हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, ऐसे कौन से नंबर डिजिट मल्टीप्लाई, तो ये मैं सारा पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगी।
इसके बाद है आपकी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू बहुत इजी है, बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, दो ही क्वेश्चन है इसमें, बाकी इसमें से और नो से यस और नो का आपको बताना है, बहुत ईजी तरीके से बताएँ तो ये दोनों क्वेश्चन पहला क्वेश्चन बोला गया find the reciprocal of the following fraction reciprocal क्या होता है? जस्ट अपोजिट उसको उल्टा कर देना। जैसे अगर एट बाई फोर है तो एट बाई फोर को आप करेंगे four by eight nine by two है तो उसको टू बाई नाइन कर देंगे। सेम यही प्रोकल होता है। अब देखिए इसमें क्वेश्चन दिया था seven by eight is equal to reciprocal में हमने चेंज किया एट बाई सेवन इसी तरीके से क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट है आपका कोई दे देगा बी वाला। नाइन बाई थर्टीन इसको चेंज कर देंगे आप थर्टीन बाई नाइन ये आपका रेसिप्रोकल ये रेसिप्रोकल है। नेक्स्ट है क्वेश्चन दिया divide the fraction divide the following fraction five by nine divided by two by three आपको पता होना चाहिए, अगर डिवाइड को हम चेंज करते हैं तो डिवाइड चेंज करने पे हमारा हो जाता है मल्टीप्लाई तो जो मल्टीप्लाई में हो जाएगा तो वो डिजिट भी चेंज हो जाती है अपोजिट हो जाती है, उल्टी हो जाती है रेसिप्रोकल हो जाती है। Five by nine multiply by three by two two by three था ना तो थ्री बाई टू हो जाएगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमने क्या किया, थ्री से नाइन को क्रॉस किया, थ्री वन जा थ्री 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 जा नाइन। तो इसको हमने किया फाइव वन जा फाइव फाइव थ्री टू जा सिक्स तो फाइव बाई सिक्स हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का ही, देखिए one by four divided by one by two तो हमने जब डिवाइड को चेंज किया तो ये ऑटोमेटिक ही चेंज हो गया, टू बाई वन हो गया, टू वन जा टू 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 जा फोर, तो ये हमारा आ गया one by two answer. That is है आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड। इसमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको से यस और नो का आपको डिफ्रेक्शन बताना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिवीजन फैक्टर है जो देखेंगे, इनको चेंज करके ये दोनों इक्वल हैं एक दूसरे के या नहीं है, तो यस बताएंगे, नहीं होंगे तो नो बताएंगे। A fraction can be divided by zero, हम फ्रैक्शन का डिवाइड जीरो में कर सकते हैं, यस या नो, तो ये आपको पॉसिबिलिटी बतानी है। Okay, thank you.